सिक्किम में बच्चों की जरूरत है सिक्किम की सरकार ने एक ऐसा एलान किया है जो सुर्खियों में है दूसरे बच्चे के जन पर महिला करमचारीों की सालरी बढ़ा दी जाएगी तीसरी बार माँ बनने पर महिला करमचारी को डबल इंक्रिमेंट मिलेगा आपने सही सुना कि सिक्किम सरकार लोग को इंसेंटिव्स दे रही हैं कि वो अधर और बच्चे पैदा करें और ये हमारे लिए बहुत सप्राइजिंग होना चाहिए क्योंकि एक ऐसे टाइम पर हो रहा है जब इंडिया पूरी दुनिया की सबसे जाधा पॉपुलेटिड कंट्री वन गई है हम पॉपुलेशन कंट्रोल के बारे में कई टाइम से सुनते आ रहे हम दो हमारे दो जैसे स्लोगन आपने पढ़े हूंगे दो बच्चे हैं मीठी खीर उससे ज़्यादा बावासिर टीवी शोज और एड्ज भी इस चीज़ के बारे में बात करते हैं मेकप बॉक्स में कॉंडॉम और गर्ब निरोधा लगा ये विडियो दा मद्यप्रदेश से जहां मद्यप्रदेश के जगुआ डिस्ट्रिक में स्टेट हेल्थ डिपार्टमेंट ने एक बड़े से शादी के एवेंट में कॉंडॉम्स डिस्ट्रिबूट करें लोगों को इस फामिली प्लानिंग के बारे में समझाने के और ये काई सेट्स में हो रहा है उत्तर प्रदेश हो जाएगी पर सिक्किम भी कहानी तनी अलग क्यों है सुनते हैं उधर के चीफ मिनिस्टर से तो क्योंकि अगर हम लोग ऐसा काम नहीं करेंगा तो फिर इन फूचर में प्रब्लम हो जाएगा इंदिरी आक्तर पृत्वी राज कपूर जिरोंने मुगले आजम में अकबर का रोल निमाहे था आप समझ गए होगा कि पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि फॉटिलिटी रेट कपूर खांदान में कम हुई है और ये बस उनके खांदान में ने हुआ, ये हमारे पूरे देश में हुआ है हाँ, उसके ग्रेट ग्रेंट फादर के 19 बच्चे थे जैसे 1964 में इंडिया की फॉर्टिलिटी रेट थी करीब 6 और आज इंडिया की फॉर्टिलिटी रेट करीब 2 है इसका मतलब है कि on average हमारे देश में एक महिला दो बच्चे पैदा कर रही है और जैसे हमने देखा कि ये फॉर्टिलिटी रेट हर्चेट की अलग है सिख्किम की वस 1.1 है ये पूरे देश में सबसे कम है फॉर्टिलिटी रेट के मुकाबरे सिख्किम सिंगपोर की तरह दिखता है तब आपके मन में सवाल ये होगा कि ये फॉर्टिलिटी रेट इतनी कम है क्यों इसके पीछे 3 कारण है यहें एक्षा हंगमा सुब्भा सिक्किम के एक छोटे गाओं से जिसको रुम्बुक कहा जाता है वो रियालिटी टीवी शो एंटीवी सूपर मॉडल अफ दे येर के सीजन टू में टॉप नाइन कंटेस्टेंस में थी जब वो 19 साल के थी उनको एक जॉब मिल गे थी सिक्किम पुलीस फोर्स के साथ और वो काम करने लग गई क्योंकि वो अकेली कमाती थी अपने परिवार मुझे लगता है कि मैं अपने घर का लड़का हो और उनकी कहानी कोई यूनीक नहीं है सिक्किम में कई महिलाएं paid work करती है सिक्किम की female labor force participation करीब 60% है जो इंडिया की 28% की average की almost दुगनी है बस हिमाचल प्रदिश अकेली state है जिसकी सिक्किम से भी जादा ये rate है और ऐसा भी नहीं है कि सिक्किम में महिलाएं बस छोटा मोटा काम कर रही है सिक्किम में महिलाएं 40% managerial force hold करती है ऐसी high female participation के कही फायते है 2015 के government data के हिसाब से करीब 85% सिक्किम की महिलाओं के पास freedom है कही भी जाने का और 95% घर के decisions में participate करती है दोनों ही जो national average से जादे है 90% सिक्किम महिलाओं के पास एक mobile phone है जो पूरे देश में सबसे highest है पर इसी की वरे से भी fertility rate सिक्किम में कम है काई developed countries की studies ने दिखाया है कि workforce में women participation और fertility rate का एक ultra relationship है Vinkelia Bhutia जो एक assistant professor है सिक्किम government college के department of sociology में वो कहज़े कि सिक्किम में काई working mothers एक दूसरा बच्चा नहीं चाहती उनके लिए बच्चों की देखभाल करना मुश्किल हो जाता है और कईयों के लिए अपनी जॉब छोड़ना इतना असान नहीं है इसी वज़े से वो कम बच्चे prefer करती है और इस female participation की वरे से एक और चीज़ हो रही है सिक्किम में वो कहती कि मैं सिक्किमी इस भुटिया कम्यूनिटी से हूँ जहां ये माना जाता है कि महिलाओं के पास बहुत अच्छी fertility है मेरी दादी जनके आठ बच्चे थे उनका आखरी बच्चा 40 साल की उमर में हुआ था इसलिए वो भी मान जी थी कि वो भी बहुत असानी से प्रेगनेंट हो जाएंगी पर कई बार fertility clinics जाकर और कई doctors को देखकर अब उन्होंने हार मान ली है सवाल ये है कि सिक्किम के महिलाएं इतना लेट क्यों वेट कर रही है प्रेगनेंट होने के लिए रुची छेतरी जो एक fertility expert है ग्यांटॉक में वो कहती कि इसका कारण है कि अब महिलाएं लेट शादी कर रही है विनकेला भुटिया ने कहा कि अब लड़कियां भी लड़कों की तरह higher education परसू कर रही है और career पर focus करना चाती है इन सब चीजों के साथ में अपना सपने को भी जीना चाहती हूँ जिसका अंजाम है कि उनकी शादी लेट होती है 2019 के सरकारी डेटा के साब से 20 और 49 येल्स के age group में 25 पसंद महिलाओं के शादी नहीं होती और 40 पसंद लड़कों की शादी नहीं होती लेट शादी करने से बच्चे भी कम होते दो कारणों की वरेसे पहला है कि जो reproductive life होती है एक महिला की वो कम हो जाती है usually कहा जाता है कि 20 साल का reproductive life span होता है महिलाओं का 20 से 49 की उमर तक का अगर आप शादी लेट करेंगे तो यह life span कम हो जाएगा इसका मिलाब है कि आपके कम बच्चे उपाएं और दूसरा कारण है कि इन fertility की chances भी वड़ जाती है जैसा हमने पेमा के case में देखा पर वो couples जिनकी शादी लेट भी नहीं हुई वो भी कुछ चीजे कर रहे हैं जिनकी वरेसे fertility rate कम हो रही है इस चार्ट को देखिए आप देख सकते हैं थी कि 2020 में सबसे ज़्यादा oral birth control pill users है पूरे देश में जहां हमारे देश में लोगों को birth control और population control के बारे में जागरूप कर रहे हैं सिख्य में कई टाइम से हो रहा है जैसे 13 साल पहले एक study ने दिखाया कि 98% बच्चों को उधर family planning की knowledge थी और 86% ने contraceptives के बारे में सुना था इस knowledge की वरे से ही करीब 66% married मैल आए और 60% married मर्द या तो बच्चे नहीं चाते या फिर उन्होंने या फिर उनके partner ने sterilization कर ली है इसका मतलब है कि वो और बच्चे नहीं करेंगे ऐसे ही सब कारणों की वरे से उधर fertility rate 1.1 है अब हमारे देश में काई लोग मानते हैं कि population control करना एक बहुत जरूरी चीज है पर इतनी low fertility rate होना एक बड़ी problem भी वन सकती है और इसको समझाने के लिए मैं आपको जपान का example देना चाहता हूँ जिसकी fertility rate सिक्कीम के तरह ही है 1.2 ये एक abandoned घर है जपान का इन फाक जपान में आपको इतने खाली घर मिलेंगे कि उनको एक नया शब दे दिया है अकिया आपको लगजी कि ये प्रॉब्लम बस जपान के गाओं में होती है तोक्यो में करीब 10% घर abandoned है abandoned मतलब उन घरों में कोई रहता नहीं है और ये situation बत्ते बत्तर होने वाली है Nomura Research Institute के साब से 2030 सक 33% घर जपान के या तो खाली हो जाएंगे या फिर abandoned हो जाएंगे और प्रॉब्लम क्या है कि जपान में fertility rate बहुत कम हो रही है 1970 से ही ये fertility rate इतनी कम हो रही थी और आज जाके ये 1.2 है जब fertility rate 2.1 होती है उसको replacement rate कहा जाता है जिसका मतलब है कि अगर किसी भी देश की fertility rate 2.1 होगी तो उसकी population constant रहेगी जितने लोग मर रहे है उतने ही बच्चे पैदा हो रहे है अगर 2.1 से जादा होगी तो population बढ़ेगी और 2.1 से कम होगी तो population घटेगी इसी वरे से उधर दो प्रोग्म्स क्रेट होगी पहला उधर एक डर है कि अगर जपान हो जाएगा यह मैं नहीं बोल रहा यह बोला मसाको मोरी ने जो जपनीज प्राइम मिनिस्चर के अडवाइजर है और उनका डर सच है कहा जाता है कि 8 सालों में situation इतनी बुरी हो जाएगी क्योंकि तब महिला हैं जो बच्चे पैदा कर सकती उनकी संख्या इतनी कम हो जाएगी कि जपान की कभी भी population बढ़ी नी पाएगी और हमें याद रखना चाहिए कि इस fertility rate का एक बहुत बड़ा economic impact भी पड़ेगा 2019 में 20% से ज़ादा जपान की population 65 और उससे ज़ादा उमर किये और 2030 तक नहीं नमबर वस 20% नहीं रहेगा बलकि 33% हो जाएगा जिसका मतलब है कि हर तीन में से एक Japanese 65 यर से ज़ादा होगा जिसका मतलब है कि Japanese economy के पास इतने लोग नहीं होंगे काम करने के लिए तो जहाँ काम नहीं हो रहा होगा पर आपको बुडे लोगों को पेंशन भी देनी होगी और उनके अस्पिताल के ख़चे भी कवर करने होगी और यह मैं कोई भविष्य की बात नहीं कर रहा हूँ इस प्रॉब्लम से जपान अभी भी गुजर रहा है इसी वरे से जपान ने एक ऐसी चीज़ करी जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते उन्होंने एक नया इम्मिग्रेशन लोग बनाया foreign workers को attract करने के लिए In fact, Nepal से कई लोग Japan गए है caregiver की job के लिए जाव वो Japan के बुड़े लोगों की मदद करते हैं और यह आपको समझना चीज़ एक बहुत बड़ी चीज़ है Japan ने कई सालों से foreign talent को अपने देश में आने के लिए रोका है बस 74 refugees अगर Japan foreigners को अपने देश में नहीं आने देगा तो कई बड़ी Japanese industries जिसे जिपान की automobile industry के पास भी इतनी manpower नहीं रहेगी काम करने के लिए जिसका एक negative impact पड़ेगा उनकी GDP पर और यह चीज़ बस जपान में नहीं हो रही South Korea, France, China, US और India में भी fertility rates कम हो रही है In fact, Elon Musk कहते है कि हमारी दुनिया की सबसे बड़ी problem है कि हमारी fertility rate कम हो रही है और याद रहे कि सिक्किम की fertility rate तो जपान से भी कम है तो सिक्किम को भी एक समय उन्हीं problem से गुजरना पड़ेगा जो आज जपान गुजर रहा है 2011 के census के साब से सिक्किम में बस 6,11,000 लोग थे जिसमें कई non-indigenous लोग भी शामिल है पर आप बोलोगे कि ये problem तो solve हो सकती नहीं बहुत असानी से इंडिया के दूसे states से लोग सिक्किम आ जाए तो इस video के बाद आप उस video को दे सकते हो description में link है बस सिक्किमी लोग ही कई एरियाज में property खरीच सकते हैं और tribal एरियाज में तो बस tribal लोग ही जमीन खरीच सकते हैं सिक्किम के भार के लोग जमीन जरूर खरीच सकते हैं और बस कुछ purposes के लिए जैसे अगर आप कोई इंडस्ट्री खड़ी करना चाहते होता है तो अगर सिक्किम ने डिसाइड किया कि वो अपनी पॉपलेशन बढ़ाना चाहते हैं नॉन सिक्किमी इसको उसिक्किम में आने के लिए साल जैनुरी में जो लोग पॉटेस्ट कर रहे हैं वो सिक्किमी नेपाली हैं सुप्रीम कोट ने एक निर्ने दिया था टाक्स एग्जैप्शन के उपर एक पेटेशन पर पर इस निर्ने में उन्होंने सिक्किमी नेपाली के बारे में लिखा कि वो लोग foreign origin के थे और वो सिक्किम में migrate करके बसे उसी समय उन्होंने सिक्किमीज communities भुटियाज और लेपचाज को सिक्किम के original लोग बुलाया जिसकी वरे से ये protest चाट हुई पर इस protest को समझने के लिए हमें सिक्किम का इतिहास समझना हुआ सिक्किम में तीन में ग्रूप से लेपचाज भुटियाज और नेपाली लेपचाज भुटियाज बुद्धिस हैं और नेपाली हिंदू historically माना जाता है कि लेपचाज सिक्किम के original लोग थे और 14 सदी के बाद टिबिट से भुटियाज सिक्किम में आने लगे जब 1642 में सिक्किम का किंगडम मनाया गया तो जो पहले चोग्याल थे चोग्याल मतलब राजा मान लीजी वो भुटिया कम्यूनिटी से ही थे नेपाली सिक्किम में आने लगे 18 सदी से 18 सथी में Sikkim के kingdom ने कई wars लड़ी बोटान और नेपाल के खिलाफ अब इन wars में नेपाल ने सिक्किम को मात दे दी थी और नेपाल ने वेस्टन सिक्किम का एक बहुत बड़ा हिस्सा occupy कर लिया था इसी period के दुरान सबसे बड़ी migration हुई नेपाली की सिक्किम में और इसी वरे से लपचाज और भुटियाज नेपाली को माइगरेंट्स बुलाते हैं अब जैसे आप इमाजन कर सकते हैं कि ऐसे चीजों से सिक्किम की population बदली सिक्किम का पहला official census हुआ था 1891 में जिसने दिखाया कि नेपाली की population 56% थी जबकि लेप्चाज और भुटियाज की 19 और 16% पर लेटेस्स फिगर्स ने दिखाया है कि अब ये percentages चेंज हों गए 70, 7 और 13% जिसकी वरिसे भुटिय और लेप्चा कम्यूनिटीज मानती हैं कि ये माइगरेन नेपाली उनके घर में डॉमिनेट कर रहे हैं और ये कम्यूनिटीज नेपालीज पर भी दोज डालती हैं कि उन्होंने 1975 में दंगे करें जिसकी वरिसे सिक्किम इंडिया का भाग बन गया जैसे मैंने का कि इस कहानी के बारे में आप ये वीडियो देख सकते हैं इसके बारे नेपाली ने भी कहा है कि उनकी भी कही दिक्कते हैं वो कहते हैं कि लेप्चा और भुट्या कम्यूटीज को तो सिड्यू ट्राइब का स्टेटस में इसकी वरिसे उनको कही रेजवेशन्स मिलती हैं जबकि मैजौरीटी नेपाली कम्यूटी को नहीं अगर आपने मेरा रीसिन्ट मनिपूर का वीडियो देखा है तो आप समझ रहे होंगे कि कैसे मनिपूर और सिक्किम में प्रॉब्लम्स सिमिलर हैं सिक्किमीज नेपाली कम्यूनिटी ये भी कहती है कि उनके खिलाफ भेदबा होता है वो ये भी कहते कि उनके पास इतनी जमीन नहीं है भुटिया और लप्चास के कंपारिजन से जबकि भुटिया और लप्चास का एक और डर है अगर आप सिक्किम की फोटिलिटी रेट और डीटेल में देखोगे तो वो कहते कि SC, ST और OBSY की फोटिलिटी रेट तरीब बन है जबकि वो कहते कि नेपाली कम्यूनिटी की फोटिलिटी रेट ज़्यादा है अब ये जरूरे कि इन सारी कम्यूनिटी की पॉप्लेशन गरेगी सिक्किम में पर लप्चाज और भुटियाज की पॉप्लेशन साधा गरेगी इसका मुल्ब है कि नेपाली की डॉमिनेशन सिक्किम में और बढ़ सकती है जो एक्जाक्ली प्रॉब्म लगती है मनेपुर की तरह और आप में से 20 लाग लोग जिन्होंने ये वीडियो देखा है आप जानते हैं कि मनेपुर में हो क्या रह भी तो एक तरफ है हिल के लोग जैसे कुक्की और नागा ट्राइब्स और दूसी तरफ है वैली के लोग जो है मैतीस और ये एक कारण है जिसकी वरे से इन ग्रूप्स के बीच में इतनी प्रॉब्म्स क्रेट होती है इसी वरे से सरकार काई स्टेप्स ले रही है जिकमन और्भू भाटिया और उनकी बीवी सेरिंग दिखी अपना पहला बच्चा एक्सपेट कर रहे हैं शादी के पांच साल बात इन दोनों के तीन miscarriages हुए और वो बहुत बार डॉक्तर के पास गये fertility treatments के लिए पर फाइनली वो खुश है कि वो माबाप बन पाएंगे Mr. Bhutia, जो एक social activist है, वो कहते है कि यह हुआ Sikkim सरकार की वरे से The Sikkim government is coming up with a new scheme which would help women who cannot conceive undergo in vitro fertilization treatment Sikkim सरकार ऐसे couples को financial support दे रही है in vitro fertilization करने के लिए एक सरकारी स्कीम की जरी है In vitro fertilization बेसिकल एक medical procedure है जिसे वो couples जो बच्चे पैदा नहीं कर पारे naturally, वो इस treatment को यूज कर सकते हैं इसके लावा काई incentives है सरकारी employees के लिए जो एक से जादा बच्चे करते हैं अगर एक सरकारी महिला employee अपना दूसरा बच्चा करती है तो उनकी salary को एक increment मिलेगी और तीसरे बच्चे के लिए उनको एक और increment मिलेगी और बस यही नहीं सरकार एक साल का paid maternity leave भी देगी और एक महिने की paid paternity leave भी देगी इसके लावा पहले साल के लिए आपको एक attendant भी दिया जाएगा जो आपकी बच्चे की देखबाल कर सके पर सिक्किमी लोगों का एक mixed reaction रहा है इन policies के बारे अपरना छेत्री जो 40 साल की civil servant है वो अपने 6 माईने की बच्ची के साथ खेल रही थी और इसी समय किसी ने पूछा कि क्या आपका बच्चा एक injection से हुआ है ये 6 साल की बच्ची अपरना का दूसरा बच्चा है जिनको उन्होंने conceive किया IVF treatment से और सिक्चिम के समाज में कई लोग ये मानते हैं कि वो बच्चे जो IVF treatment से होते हैं वो plastic boxes में बनते हैं या फिर वो ऐसे बच्चे हैं जो माबाब के हैं ही नहीं और ऐसे सवाल कि क्या आपका बच्चा एक injection से हुआ है अपरना जैसे parents को अच्छा नहीं लगता वो कहते हैं कि मैं उनको कैसे बताऊं कि ये मेरा बच्चा है मुझे कई injections लगाने पड़े थे जो बहुत ही painful थे और 9 महीने के लिए मेरी बच्ची मेरी body के अंदर थी और ना किसी refrigerator में श्रंकर दियो धाकल जो सिक्किम के एक सरकारी official है वो कहते कि उधर की population को increase करने के लिए उनको समाज की सोच बदलनी होगी अगर वो सोच नहीं बदलेंगे तो काई लोग ऐसे financial schemes को नहीं यूज करेंगे सिक्किम के चैफ मिनेस्टर के साब से जानवरी 2023 तक 38 महिलाओं ने सरकारी scheme को यूज किया और उनकों से कुछ तो माय भी बन गए रूची छेतरी जो एक IVF specialist है वो कहते हैं कि जो सरकार ने निर्ने लिये हैं वो बहुत अनोखे हैं हमारी problems को solve करने के लिए पर वो ये जरूर मानती कि जैसे हम समाज में इस चीज के बारे में बात करेंगे लोग IVF treatment से इतना भागेंगे नि और hopefully सिक्किम की एक बहुत बड़ी problem solve हो जाएगी पर हमें ये भी समझना चीए कि ये बस सिक्किम की problem नहीं है इस map को देखिए वापस इंडिया की fertility rate 2 है जब कि replacement rate 2.1 है यानि कि थोड़े time के बाद इंडिया की population भी कम होने लग जाएगी in fact माना जाता है कि 2064 में इंडिया की population 1.7 billion होईगी और उस समय के बाद ये population गिरने लग जाएगी आप में से कुछ लोग बोगी कि इसमें डरने की क्या बात है करोडों लोग है हमारे देश में हमें और लोग नहीं चाहिए पर ऐसी सोच चाइना की भी थी जब उन्होंने one child policy launch करे और अब चाइना में काई लोग डरे हुए है कि उनकी population कम हो रही है Population Foundation of India की Poonam Mutreja कहती है कि 30 सालों में हम भी शायद ऐसी ही problem से गुज़र रहे होंगे जा हमारे देश में करोडों बुड़े लोग होंगे और शायद इतने लोग ना हूँ उनकी देखबाल से ले एक बहुत बड़ा डर जो इंडियन सरकार में है वो है कि अमीर बनने से पहले इंडिया बुड़ा ना हो जाए बच्पत सही इंडियन बच्चों को demographic dividend के बार में बताया जा रहा है कि हमारे देश में इतने यंग लोग हैं जो हमारी economy बढ़ा सकते हैं पर एक समस्य है कि कई यंग लोग काम नहीं कर रहें इंडिया की youth unemployment rate बहुत हाई है जब demographic dividend की बात होती है ये एक बहुत golden opportunity होती है एक ऐसी opportunity है जो कई देशों को नहीं मिलती है ये वो समय होता है जब किसी देश की working population dependent population से जाधा होती है इसका मतलब है कि कई लोग काम कर रहे हैं बहुत कुछी लोग है जो इतना काम नहीं कर रहे और जो बूड़े है ये golden period start हुआ हमारे लिए 2018 में पर ये golden period हर समय नहीं चलेगा in fact ये खतम होएगा 2055 में तो basically हमारे पास करीब 40 साल है इस चीज की advantage उठाने के लिए कई Asian economies जैसे South Korea, Japan और चाइना ने इसी golden opportunity को use किया अमीर बनने के लिए हमारे देश में करोडो 9 जवान तो है और ये ज़रूरी नहीं है कि वो 9 जवान धंकी नौक्रिया करेंगे जिससे हमारे देश को फायदा मिलेगा COVID से पहले ही इंडिया की बेरोजगारी 45 सालों में सबसे ज़ादा थी इंडिया की working age population में बस 46% लोग या तो काम करना चाते हैं या फिर कर रहे हैं 2018 के एक survey दिखाया है कि पांचवी क्लास के आदे बच्चे second class की book भी नहीं पड़गा है सोचिए वापस आदे पांचवी क्लास के बच्चे second class की किताब नहीं पड़गा है इसलिए कई लोग को डर है कि इंडिया एक जाल में फस जाएगा उस जाल का नाम है middle income trap इस trap का मतलब यह है कि कई देश extreme poverty तानि कि जहां बहुत ज़्यादा गरीबी होती है उससे तो आगे बढ़ पाते हैं पर एकदम developed होने से पहले वो रुक जाते हैं पर हमारे देश के में इतने नौजवान लोग नहीं बचेंगे जो काम कर रहे होगे 2017 में एक study ने का था कि इंडिया इक capability trap में है इस trap का कहना है कि हमें अपनी manzil पता है और इस manzil का रास्ता क्या होगा यह भी पता है बस हमारे पास skills नहीं है अपनी manzil तक पहुचने के लिए और इन skills के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी सरकार education पर focus करें ताकि हमारा देश बूडे होने से पहले अमीर मन जाए यह एक unique वीडियो था बहुत ज़्यादा research लगी तो अच्छा लगा तो please subscribe करना ताकि चानल ग्रो करता रहे और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इन दो वीडियो को ज़रूर देखना पहला वीडियो है सिक्किम के इतिहास के बारे में जा आप यह समझपाऊगे कि सिक्किम इंडिया का हिस्सा बना कैसे और दूसरा वीडियो है मनिपूर के बारे में कि मनिपूर में चल क्या रहा है और वो कितनी बड़ी प्रॉब्लम है हमारे देश के में तो इन दोनों वीडियो को ज़रूर देखने